Hello cinema lovers, Lokesh cinematic universe जो कि इंडिया का अभी तक का सबसे बड़ा सिनेमैटिक यूनिवर्स बनता जा रहा है, जिस पर हमने ऑलरेडी दो वीडियोस बनाई हुई है, जिन वीडियोस में हमने आपको lcu से रिलेटेड लगभग हर बातें शेयर करी थी, पर फिर भी कुछ बातें बच गई थी, जैसे कि क्या parthiban सच में leo है, क्योंकि अगर वो leo है तो उसकी बॉडी पर बुलेट मार्क्स क्यों नहीं है, और leo ने जिन लोगों को कैफे में मारा था उनमें से एक की डेड बॉडी गायब थी तो बॉडी किसकी थी। इन सवालों के साथ साथ इस बार भी हम आपके लिए कुछ fan theory's लेकर आए हैं, जैसे कि एलिसा की आखिर वो कौन सी आखिरी ख्वाहिश थी जो leo पिछले तेईस सालों से मानता आ रहा है, और Rolex और leo के बीच में आखिर क्या कनेक्शन है। तो अगर आप लोग lcu के फैन हो तो ये video आपके लिए खजाने से कम नहीं होने वाली, क्योंकि आज की इस video में हम आपके lcu से रिलेटेड लगभग हर डाउट को क्लियर करने वाले हैं। तो ज़्यादा टाइम ना गंवाते हुए आइए अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो कुछ दिनों पहले की बात है जब मेरे पास फ्री टाइम बचा हुआ था, वैसे तो मैं दिन भर घर में ऐसे ही पड़ा रहता हूँ, तो मैंने leo की विकिपीडिया पेज को विजिट किया, जहाँ पर मुझे पता चला कि फिल्म हिस्ट्री ऑफ वायलेंस इस किताब पर आधारित है। और सच बताऊँ तो मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि मेरा ध्यान अभी तक इस पर गया क्यों नहीं, क्योंकि इस किताब की स्टोरी जानने की वजह से हमें leo के बारे में और इनडायरेक्टली lcu के बारे में और भी बातें पता चल सकती है। तो मैंने हिस्ट्री ऑफ वायलेंस की स्टोरी पता करी, जिस पर दो हज़ार पाँच में सेम नाम से एक फिल्म भी बनी हुई है। तो आइए पहले जानते हैं हिस्ट्री ऑफ वायलेंस के बारे में। तो जिस तरह से हमारे फिल्म का मेन हीरो है parthiban, उसी तरह से इस किताब का मेन हीरो है टॉम, जो मिशिगन के एक छोटे से गांव में अपना कैफे चलाता है। और एक दिन कैफे क्लोजिंग के टाइम पर दो लोग उसके कैफे में घुसते हैं, जो टॉम को गन दिखाते हुए कॉफी की डिमांड करते हैं, पर टॉम सेल्फ डिफेंस में उन्हीं की गन लेके उन दोनों को मार देता है, जिसकी वजह से वो अपने गाँव का एक हीरो कहलाता है। पर इसके कुछ ही दिनों बाद टॉम के कैफे में और तीन लोग आते हैं, जिनमें से एक टॉम को देखकर कहता है कि एक कप कॉफी देना जोई।
Yes, sir.
Joey.
Leo है तू।
और वो आदमी जो टॉम के कैफे में घुसा था वो न्यूयॉर्क सिटी का एक माफिया डॉन निकलता है, जिसका नाम है जॉन टोरिनो, और उसकी एक आंख नहीं होती। और जब वो कैफे में बैठा होता है तब वो एक चीज़ नोटिस करता है कि टॉम की एक हाथ की उंगली कम होती है, और इसलिए जॉन अपनी जेब में हाथ डालता है और एक कटी हुई उंगली बाहर निकालकर टॉम को दिखाते हुए कहता है कि देखकर तुम्हें कुछ याद आ रहा है, बीस सालों पहले तुमने मुझसे मेरी आँख छीनी थी, जिसके बदले मैंने तुमसे तुम्हारी उंगली छीनी थी। पर टॉम उसकी बातों को नजरअंदाज कर देता है, जिसके बाद में जॉन जाकर टॉम के वाइफ एडी से मिलता है और उसे बात बताता है कि तुम्हारे पति का नाम टॉम नहीं है, बल्कि उसका असली नाम जोई है, जिसने बहुत सारे लोगों का खून किया है। जिसके बाद में एडी टॉम पर शक करने लगती है, और जो कि जॉन हमेशा ही टॉम से मिलने आता है, तो इस वजह से उनके एरिया का जो पुलिस वाला होता है वो भी टॉम पर शक करने लगता है। पर टॉम बार बार उन दोनों को ये बात बताता रहता है कि वो इनोसेंट है और वो नहीं जानता कि जोई कौन है। लेकिन बाद में जॉन के पास में जो उंगली होती है उसका डीएनए टेस्ट करवाया जाता है और तब जाकर पता चलता है कि वो टॉम की है। और इसलिए टॉम ये कन्फेस करता है कि वही जोई है जो बहुत सालों पहले एज अ गैंगस्टर काम करता था और उसने पैसों के लिए बहुत सारे लोगों का खून किया है, पर वो हमेशा से इस लाइफ को छोड़ना चाहता था और इसलिए पिछले बीस सालों से वो इस गाँव में एक अलग आइडेंटिटी बनाकर रह रहा है। पर इसके कुछ ही दिनों बाद जॉन टॉम के बेटे को किडनैप करके अपने साथ में लेकर जा ही रहा होता है, पर तभी उन दोनों के बीच में हाथापाई होती है और ईडी की तरफ से गोली चलने की वजह से जॉन की वहीं पर मौत हो जाती है। पर न्यूयॉर्क सिटी में टॉम का रिची नाम का एक भाई भी होता है और इतना सब कुछ होने के बाद में वो टॉम को कॉल करता है और वापस से अपनी गैंगस्टर लाइफ को ज्वाइन करने के लिए कहता है। और टॉम भी उसकी बातों को मानते हुए वापस से न्यूयॉर्क सिटी में जाता है, पर फिल्म के एंडिंग में वो रिची को भी मार देता है ताकि वो अपने क्रिमिनल पास्ट को हमेशा हमेशा के लिए भुला सके। तो यही थी स्टोरी हिस्ट्री ऑफ वायलेंस की। तो अब ये स्टोरी जानने की वजह से हमें leo के बारे में और भी बातें पता चलती है, जैसे कि यहाँ पर हमारी पहली फैन थ्योरी निकल के आती है जो शुरू होती है leo के पास्ट से। फिल्म में हमें बताया जाता है कि एंथनी दास को ये तंबाकू फैक्ट्री चलाता था जिसके आड़ में वो बाकी इलीगल काम करता था, पर वो कौन सी इलीगल काम करता था यह हमें नहीं बताया जाता। और इस फैन थ्योरी के हिसाब से वो इलीगल काम है Rolex सर के लिए उनके ड्रग्स को ट्रांसपोर्ट करने का काम, जिसके लिए पहले तो हमें lcu की टाइमलाइन समझनी पड़ेगी। तो विक्रम मूवी के एंडिंग में Rolex सर हमें बताते हैं कि सत्ताईस साल लगे उन्हें साम्राज्य खड़ा करने में, और विक्रम मूवी की टाइमलाइन दो हज़ार उन्नीस की है, तो दो हज़ार उन्नीस से सत्ताईस साल पीछे अगर आप जाते हो तो आता है नाइनटीन नाइंटी टू। तो इस फैन थ्योरी के हिसाब से Rolex सर के बिजनेस की स्टार्टिंग में यानी कि नाइनटीन नाइंटी टू से लेकर नाइनटीन नाइंटी सिक्स तक एंथनी Rolex सर के लिए उनके ड्रग्स को ट्रांसपोर्ट करने का काम करता था। लेकिन फिर हेरोल्ड दास कनाडा से एक नए ड्रग की आइडिया लेकर आता है और वो आइडिया होती है दतुरा से ड्रग बनाने की। और फिल्म में हमें यह बात बताई गई है कि दतुरा से बना हुआ जो ड्रग होता है वो कोकेन से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। इस वजह से ही लोगों ने Rolex सर से कोकेन खरीदने के बजाय दास कंपनी से दतुरा खरीदना चालू किया। और नाइनटीन नाइंटी सिक्स या नाइनटीन नाइंटी सेवन के आसपास leo ने कंपनी संभालने चालू की थी। तो इसी बीच इन दोनों के बीच में फाइट होती है और जो कि उस टाइम पर Rolex सर नहीं थे, तो इसी वजह से इन दोनों के बीच में समझौता किया जाता है कि देश के फिफ्टी परसेंट एरिया में leo ड्रग्स बेचेगा और बचे हुए फिफ्टी परसेंट एरिया में Rolex सर ड्रग्स बेचेंगे। और जैसा मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि पास्ट में दिल्ली और Rolex सर पार्टनर हो सकते हैं, तो इसी वजह से दिल्ली भी यहाँ पर मौजूद था और यही से leo दिल्ली के बारे में जानने लगा, जिस वजह से फिल्म में हमें जो सीन दिखाया जाता है जहाँ पर नेपोलियन leo को बात बता रहा होता है कि तिरछी में जो ड्रग बस्ट हुआ उस टाइम पर वो गन उसने नहीं बल्कि दिल्ली ने चलाई थी। तो यहाँ पर leo उसे काउंटर क्वेश्चन नहीं करता कि ये दिल्ली कौन है, क्योंकि वो दिल्ली के बारे में पहले से ही जानता था। तो इस समझौते के करीबन दो साल बाद leo को यह बात पता चलती है कि चेन्नई में एक इंसान रहता है जो बिल्कुल उसकी तरह दिखता है, जिसका नाम है parthiban, जो चेन्नई के एक अनाथ आश्रम में पला बड़ा है। और नाइनटीन नाइंटी नाइन यानी कि जब एंथनी एलिसा के बलि देने वाला होता है तो उस टाइम पर leo पूरे फैक्ट्री को आग लगा देता है, लेकिन फिर भी हेरोल्ड दास एलिसा को मारने में कामयाब रहता है। और जब वो सीन हमें फिल्म में दिखाया जाता है उस टाइम पर एलिसा leo से कहती है कि सब कुछ छोड़कर यहाँ से कहीं दूर चले जाओ, और जो कि यही एलिसा की आखिरी ख्वाहिश थी। तो इसी वजह से leo ये डिसाइड करता है कि वो सब कुछ छोड़कर कहीं दूर चला जाएगा। पर इतना सब कुछ होने के बाद में एंथनी और हेरोल्ड उसे ढूंढते हुए जरूर आएंगे, जिस वजह से वो parthiban को अपने जैसे कपड़े पहनाता है और उसे फैक्ट्री में भेज देता है, जहां पर एंथनी उसे मार देता है। और बाद में leo के दोस्त उसकी बॉडी को ठिकाने लगा देते हैं, क्योंकि अगर ऐसा नहीं किया जाता तो एंथनी उसकी बॉडी का डीएनए टेस्ट करवाता और तब जाकर यह पता चलता कि जो मरा हुआ आदमी था वो leo नहीं बल्कि parthiban था। तो इसी तरह से leo parthiban बन के चेन्नई में आके रहने लगता है, जिस वजह से उसकी बॉडी पर कोई भी बुलेट मार्क्स नहीं थे और वो parthiban के सारे डॉक्यूमेंट्स को अपने पास रख लेता है, जिस वजह से बाद में उसकी वाइफ संध्या जब उन डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करवाती है तब वो सारे डॉक्यूमेंट्स रियल निकलते हैं। यहाँ पर एक बात गौर करने वाली ये है कि parthiban को leo बना के मार दिया जाता है, पर leo parthiban बन के रहने लगता है और जो कि parthiban कहीं गायब भी नहीं हुआ, जिस वजह से ही कोई भी कभी भी उसकी मिसिंग कंप्लेंट फाइल नहीं करता। और उस दिन तेलंगाना में जो मरा था वो leo था ऐसा दिखाया जाता है, जिस वजह से ही ऑन पेपर जो मरा वो leo था और parthiban की मिसिंग कंप्लेंट तो कभी फाइल ही नहीं करी जाती, जिस वजह से इन दोनों के बीच में कोई भी कनेक्शन नहीं है और इसलिए parthiban ही leo है ये ढूंढ पाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल बन जाता है, जिस वजह से ही बहुत ढूंढने के बाद भी संध्या और जोशी leo के सच के बारे में कुछ भी पता नहीं कर पाते। होपफुली इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं हो रहा है और जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ आप लोग समझ पा रहे हो। तो अभी बात करते हैं हमारी दूसरी फैन थ्योरी के बारे में। तो इस फैन थ्योरी के हिसाब से डिसूजा ने जो हमें स्टोरी सुनाई थी वो फेक थी। हाँ, पर पूरी तरह से नहीं, क्योंकि उसने हमें बताया था कि एलिसा को हेरोल्ड ने मारा था और फिल्म के एंडिंग में हेरोल्ड इसे एक्सेप्ट भी करता है, पर झूठ ये नहीं है, बल्कि उसने जो हमें बताया था कि leo को एंथनी ने मारा था ये झूठ है, क्योंकि इस फैन थ्योरी के हिसाब से 1999 में जब एलिसा मारी जाती है तब उसकी आखिरी इच्छा मानते हुए leo चेन्नई आता है, जहां पर वो खुद से parthiban को मारता है और वहां पर वो parthiban बन के रहने लगता है और अपने दोस्तों से कहकर तेलंगाना में अफवाह फैलाता है कि उस दिन फैक्ट्री में जो आग लगी थी उसमें leo मारा गया और फिर वो संध्या से शादी करके हिमाचल में हमेशा हमेशा के लिए रहने चला जाता है। और उसके इस सच के बारे में उसके सिर्फ दो दोस्तों को ही पता था, जिनमें से एक डिसूजा था और डिसूजा के सामने जोशी बैठा हुआ था जो कि ये पता करने के लिए आया था कि क्या सच में parthiban ही leo है और इसलिए डिसूजा उसे फेक स्टोरी बनाकर सुनाता है। वरना आप खुद ही देखो कि अगर सच में एंथनी ने leo को मारा होता तो जब उसे बात बताई जाती है कि leo अभी भी जिंदा है तब उसका रिएक्शन कुछ इस तरह से होना चाहिए था कि मैंने उसे अपने हाथों से मारा था पर फिर भी मैं जानता था कि वो इतने में नहीं मरने वाला। बजाय इसके जब उसे बताया जाता है कि leo अभी भी जिंदा है तब वो उस बात के लिए रेडी था, क्योंकि उसने खुद से leo को कभी मारा ही नहीं था। और तो और पूरे फिल्म में डिसूजा को छोड़ दो तो कोई भी ये नहीं कहता कि एंथनी ने leo को मारा था, क्योंकि एंथनी को भी बाकी लोगों की तरह ये बात बताई जाती है कि उस दिन फैक्ट्री में जो आग लगी थी उसमें leo मारा गया, पर leo की बॉडी कभी मिलती ही नहीं है, जिस वजह से ये एंथनी और हेरोल्ड दोनों ही बात जानते थे कि leo अभी भी मरा नहीं है। और जब parthiban पकड़ा जाता है तब ये दोनों ही मरते दम तक इस बात पर कॉन्फिडेंट रहते हैं कि parthiban ही leo है। तो यही वो दो फैन theory's थी गाइस, जिस वजह से ही leo की बॉडी पर कोई भी बुलेट मार्क्स नहीं थे। आपको क्या लगता है इन दोनों में से कौन सी वाली करेक्ट हो सकती है, मुझे कमेंट्स में बताइए। और इतना ही नहीं बल्कि आप में से कुछ लोगों ने हमें कमेंट करके कुछ सवाल पूछे थे, जैसे कि इस भाई ने पूछा था कि leo जिनको कैफे में मारता है उनमें से नीली आंख वाले की बॉडी गायब थी, तो क्या वही Rolex है? तो सच बताओ तो फर्स्ट टाइम फिल्म देखते समय मैंने ये चीज़ बिल्कुल भी नोटिस नहीं करी थी, पर इस कमेंट के बाद मैंने दोबारा से फिल्म देखी और तब मुझे पता चला कि जब leo पर मार्केट में हमला होता है उसके बाद में जब वो पुलिस स्टेशन जाता है तब ये बात डिस्कस करी जाती है। और अगर आप थोड़ा सा भी ध्यान से फिल्म देखो तो इस आंसर का जवाब भी हमें फिल्म में ही दिखाया जाता है। ये सभी लोग जो leo के कैफे में मारे जाते हैं वो हिमाचल के नहीं थे बल्कि बाहर से आए थे, और इसलिए वो कहाँ से आए थे, उनका नाम क्या था, ये राज भी उन्हीं के साथ चला गया। और ऐसा होने पर पुलिस वाले उनकी बॉडी को कुछ दिनों के लिए प्रिजर्व करके रखते जब तक उनकी पहचान करने के लिए कोई आता नहीं। पर यह आदमी जो इस टीम को लीड कर रहा होता है उसकी बॉडी उसके घर वालों के पास होती है और ये साला I mean इसका साला leo पर मार्केट में हमला करता है, तो यही वो आदमी है जिसकी बॉडी गायब हुई थी। और रही बात उसके Rolex होने की, तो ये तो भाई सवाल ही नहीं उठता, क्योंकि अगर leo को मारने के लिए 400 लोग कम पड़ते हैं तो Rolex सर को मारने के लिए 4000 लोग भी कम पड़ेंगे, और उन्हें अकेला leo मार दिए तो पॉसिबल ही नहीं है। इसी तरह से एक दूसरे भाई ने हमसे पूछा कि Rolex leo का कजन क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि वो हेरोल्ड का बेटा भी तो हो सकता है। तो भाई ये भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि रीजन नंबर वन, अगर ऐसा सच में होता तो जब parthiban की फोटो हर अखबार में छप जाती है तो उसे ढूंढते हुए विक्रम के वहां पर पहुंचने से पहले Rolex सर वहां पर पहुंचते, पर ऐसा नहीं होता। रीजन नंबर टू, जब leo एंथनी को मार देता है उसके बाद में हेरोल्ड उसके बेटे को किडनैप करता है और वो leo को फैक्ट्री में बुलाता है। तब वहां पर leo का इंतजार करते हुए हेरोल्ड के साथ साथ Rolex सर भी मौजूद होते, क्योंकि जो मरा उनका चाचा होता, पर ऐसा भी नहीं होता। एंड रीजन नंबर थ्री, जब leo एंथनी और हेरोल्ड इन दोनों को भी मार देता है तो फिल्म के क्लाइमैक्स में उसे विक्रम का कॉल आता है। पर अगर सच में Rolex सर हेरोल्ड के बेटे होते तो इस जगह पर leo को विक्रम के बजाय Rolex सर का कॉल आता, और ऐसा होने पर इस यूनिवर्स की नेक्स्ट फिल्म के लिए लोगों की एक्साइटमेंट नेक्स्ट लेवल पर होती। पर आफ्टर ऑल गाइस ये सभी fan theory's है और जरूरी नहीं है कि सब कुछ इन थियरीज की तरह ही हो। और यही आप लोग के कुछ सवाल थे। इन सवालों के अलावा जब मैंने दूसरी बार फिल्म देखी तब मैंने भी कुछ चीज़ें नोटिस करी, जैसे कि leo हमेशा से ये बात जानता था कि वो जितने भी दिन parthiban बन के रहे, पर एक दिन उसे ढूंढते हुए कोई ना कोई तो जरूर आएगा। और जब उसे बात बताई जाती है कि एनिमल डॉक्टर का खून हुआ है, उसके बाद में वो जोशी के साथ जाता है, जबकि वहां पर उसका कोई काम भी नहीं था। और वहां से आने के बाद में वो कैफे में बैठकर कुछ तो सोच रहा होता है। तो यहाँ पर वो यही सोच रहा होता है कि कहीं कोई उसके पास्ट में से तो नहीं आ गया और शायद से उसी ने उस डॉक्टर को मारा होगा, ये देखने के लिए वो जोशी के साथ गया था। इसी तरह से कैफे में उन गुंडों को मारने के बाद में वो रात भर अपने घर की खिड़की से बाहर देख रहा होता है, क्योंकि उसे बात पता होती है कि उसकी फोटो अखबार में छप गई है और इसलिए उसे ढूंढते हुए कोई ना कोई तो जरूर आएगा, और ऐसा होता भी है। एंथनी खुद उसके कैफे में पहुंच जाता है, पर एंथनी से पहले विक्रम उसे ढूंढ लेता है। अब ये विक्रम leo के बारे में कैसे जानता है मैंने आपको इस वाले video में बताया था। तो 1999 से लेकर 2019 तक 20 सालों के लिए leo गायब रहा। तो इन्हीं 20 सालों में Rolex सर ने अपने बिजनेस को बहुत फैलाया, जिसके बीच में दिल्ली भी जेल चला गया। पर अभी इतने सालों बाद Rolex सर की प्रॉब्लम्स थोड़ी सी बढ़ने वाली है, क्योंकि एक तो दिल्ली जेल से बाहर निकला है और leo तो पूनम पांडे का भाई निकला, मर के भी दोबारा से जिंदा हो गया है। और अभी ये दोनों अगर विक्रम के साथ में टीम अप करते हैं तो ये तीनों ही Rolex सर के अगेंस्ट एक स्ट्रॉन्ग टीम बना सकते हैं। पर ये जितना आसान दिख रहा है उतना है नहीं, क्योंकि एक तो दिल्ली अपने बेटे के साथ में मस्त है और सेम हाल अपने leo के भी है, जहां पर वो भी अपने फैमिली के साथ में एक शांत और खुशहाल जिंदगी जीना चाहता है। और इसलिए अब विक्रम इन दोनों को किस तरह से तैयार करता है देखने लायक होगा। पर सच बताओ तो ये तीनों ही क्या है, इनके जैसे दस लोग मिलकर भी अगर टीम अप करते हैं तब भी ये Rolex सर का कुछ नहीं बिगाड़ सकते, और इसलिए I support Rolex sir. पर यह बात यहीं पर खत्म नहीं होती, बल्कि दो तीन दिनों पहले ही thalaivar 171 का title announcement video release किया गया है, जिसे लोकेश कनगराज ने ही डायरेक्ट किया है। पर लोकेश कनगराज कह रहे हैं कि ये फिल्म lcu का पार्ट नहीं होने वाली, जो कि lcu fans के लिए कोई भी बड़ी बात नहीं है, क्योंकि उन्होंने सेम बात leo के टाइम पर भी कही थी। और इसलिए आपको क्या लगता है, क्या ये फिल्म भी lcu का पार्ट बनेगी, और क्या आप रजनीकांत को lcu का पार्ट बनते देख पसंद करोगे, मुझे कमेंट्स में बताइए। और आज की इस video में इतना ही गाइज, मिलते हैं ऐसे एक नई video में, तब तक के लिए stay tuned and thanks for watching.
Level सबके निकलेंगे, बट निकलेंगे उसके जो खड़ा रहेगा यहाँ पे।